हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के BPAG 172 के मोस्ट Important Questions जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो Friends, ये जो क्वेश्चंस हैं ये आप लोगों के प्रीवियस ईयर के question paper पर बेस्ड हैं और साथ ही साथ आप लोगों के जो बुक के क्वेश्चंस हैं उनको भी मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है ताकि आप लोगों के एग्जाम में आप लोगों से कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। ठीक है, तो Friends, अगर आप लोग भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर करना चाहते हैं, अपनी अच्छे से अच्छे परसेंटेज लेकर आना चाहते हैं, तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा बिना स्किप करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस सब्जेक्ट का टाइटल है आप लोगों का गवर्नेंस इश्यूज एंड चैलेंजेस। सबसे पहला क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन पे यहाँ पे दिया गया है, What do you understand by globalization? State the reasons for the rise of globalization. ठीक है, इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि आप ग्लोबलाइजेशन से क्या समझते हैं। ये क्वेश्चन आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा और इसका जो आंसर है वो आप लोगों का आपकी बुक से मिल जाएगा। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर आप लोगों का यहाँ पे question number second. Question number second पे यहाँ पे दे रखा है आप लोगों को explain the concept of governance, list the characteristics of good governance. तो Friends, यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि गवर्नेंस का क्या कंसेप्ट है, इसके बारे में आप लोगों को एक्सप्लेन करना है और गुड गवर्नेंस के कैरेक्टरिस्टिक्स आप लोगों को यहाँ पे बताने हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर आप लोगों का यहाँ पे question number three. Question number three पे यहाँ पे आपसे पूछा गया है give a brief account on world governance indicators. तो Friends, यहाँ पर आप लोगों को इसके बारे में एक्सप्लेन करना है। एंड फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं आप लोगों का question number four. Question number four पे यहाँ पे दे रखा है आप लोगों को what is stakeholder and explain stakeholder theory. तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि स्टेक होल्डर क्या होता है और इसकी थ्योरी क्या होती है। ठीक है, एंड फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे question number fifth. Question number fifth में यहाँ पे पूछा गया है आपसे what are millennium development goals and sustainable development goals. तो Friends, यहाँ पर आप लोगों को इन दोनों गोल्स के बारे में बताना है। एंड फिर अगला क्वेश्चन देख लेते हैं question number six. Question number six में यहाँ पे पूछा गया है आपसे what are fundamental rights and directive principles of state policy. तो यहाँ पर Friends आप लोगों को बताना है कि स्टेट पॉलिसी के डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स और फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं question number seven. Question number seven पे यहाँ पे दे रखा है explain the features of seventy third and seventy fourth C A A. तो Friends, ये जो क्वेश्चन है ये आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को आपकी बुक से मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इसे पढ़ सकते हैं। और अगर इनकेस आप लोगों की बुक नहीं आई है तो Friends आप लोग गाइड परचेस कर सकते हैं मार्केट से, नीरज पब्लिकेशन या फिर गुली बाबा पब्लिकेशंस की, जहाँ पर कि आप लोगों को सॉल्व प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मिल जाते हैं और उसके साथ साथ आप लोगों को Chapterwise आप लोगों के सभी क्वेश्चंस वहाँ पे मिल जाते हैं। ठीक है, तो अगर आप लोगों के पास बुक्स नहीं आई हैं तो Friends आप लोग गाइड परचेस कर सकते हैं, या फिर अगर आप ऑनलाइन स्टडी करना चाहते हैं तो IGNOU ई कंटेंट ऐप है उसकी हेल्प से कर सकते हैं, या फिर आप ई ज्ञान कोर्स वेबसाइट से भी अपनी बुक्स को डाउनलोड कर कर अपने एग्जाम की स्टडी कर सकते हैं। ठीक है, एंड फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का यहाँ पे question number eight. Question number eight पे यहाँ पे दिया गया है discuss the factors responsible for changing role of bureau कृषि, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर आप लोगों का यहाँ पे question number nine. Question number nine पे यहाँ पे दे रखा है explain the concept of information communication technology, इसे शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं आईसीटी, ठीक है, and discuss the different phases in the evolution of ICT. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों को इंफॉर्मेशन कम्युनिटी टेक्नोलॉजी मतलब कि आईसीटी के कंसेप्ट को यहाँ पे एक्सप्लेन करना है और आईसीटी के एवोल्यूशन के जो डिफरेंट फेजेस हैं वो आप लोगों को यहाँ पे बताने हैं। तो फ्रेंड्स ये आप लोगों के हाफ चैप्टर्स के Important Questions हैं BPAG 172 के, और जिसके हाफ चैप्टर्स के Important Questions हैं उसकी वीडियो मैं जल्दी अपलोड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों को इसके आगे के चैप्टर्स की भी वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। तब तक के लिए आप लोग इन सभी क्वेश्चंस के आंसर्स को फाइंड आउट कर कर अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर लीजिएगा और इसके नेक्स्ट चैप्टर की भी वीडियो मैं जल्दी ही लेकर आने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स आप लोग तब तक के लिए चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साइड में एक बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप लोगों को आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन बिल्कुल करेक्ट टाइम पर मिलती रहे। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को किसी और सब्जेक्ट के भी Important Questions की या फिर प्रीवियस ईयर के question paper की वीडियो चाहिए तो आप लोग उसके लिए मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं ताकि मैं उसे जल्द से जल्द अपलोड कर सकूं। और अपने सब्जेक्ट को मीडियम के साथ मेंशन कीजिएगा कि किस मीडियम में कौन से सब्जेक्ट के आप लोगों को वीडियो चाहिए, ठीक है, ताकि मुझे पता लग पाए कि आप लोगों को किस सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की नीड है। तो फ्रेंड्स बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो पाए। Thank you for watching this video.